जय भीम, नमो बुद्धाय दोस्तों, मैं राहुल नागपाल और आप देख रहे हैं राहुल लाइव पिचासी। आज मैं एक बहुत ही मज़ेदार टॉपिक के साथ में आपके सामने हाजिर हूँ। बहुत ही एक मैं कहूँ कि एक ऐसे विषय पर बातचीत करने के लिए आपके साथ हाजिर हुआ हूँ जिस विषय पर बात होनी चाहिए और मैं कहता हूँ कि ओपन मंच पर होनी चाहिए, स्टीम मीडिया पर होनी चाहिए, प्राइम टाइम में होनी चाहिए, बड़े बड़े अखबारों पर इस बारे में लिखा जाना चाहिए, मैगजीन्स में लिखा जाना चाहिए और जो मेरे जैसे ब्लॉग बनाने वाले लोग हैं उनको भी इस बात पर चर्चा करनी चाहिए और ख़ास तौर से दलित बुद्धिजीवियों को, ओबीसी बुद्धिजीवियों को, एक्टिविस्ट जितने हैं उनको इस बात पर चर्चा करनी चाहिए, इस विषय पर चर्चा करनी चाहिए जिस विषय पर मैं आज आपसे रूबरू हुआ हूँ चर्चा करने के लिए। तो विषय है आज का, आज़ाद भारत में ब्राह्मण खतरे में क्यों? ये विषय है और विषय छोटा नहीं है, विषय बड़ा है। एक हम इसको दूसरी भाषा में कह सकते हैं कि आज़ाद भारत में ब्राह्मण खतरे में क्यों और आज़ाद भारत में आज तक बहत्तर तिहत्तर साल की आज़ादी के बाद में भी आज तक ब्राह्मण अल्पसंख्यक है इस देश के अंदर, मात्र तीन परसेंट है और उस तीन परसेंट ब्राह्मण को किसी से कोई खतरा नहीं था और उसने कभी ना ही उसको कोई ऐसा खतरा लगा जिसके लिए वो अपने मान सम्मान के लिए या अपनी अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी प्रॉपर्टी की हिफाजत के लिए कोई आंदोलन करे। आज तक आज़ाद भारत में ब्राह्मण ने कभी कोई आंदोलन नहीं किया, लेकिन बहत्तर साल के बाद में अक्सर आप आसपास हमारे ये बात सुनाई देने लगी है कि ब्राह्मण खतरे में हैं या ब्राह्मण को न्याय नहीं मिल रहा है और उसको गाए बगाए हमारे बहुजन समाज के नेता जो है वो कह रहे हैं, चाहे बहन कुमारी मायावती जी हों, चाहे अखिलेश यादव हों, वो कह रहे हैं कि ब्राह्मणों का शोषण हो रहा है और अगर हमारी सरकार आई तो हम ब्राह्मणों के शोषण के खिलाफ वो अभी वर्तमान में आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन अगर हमारी सरकार आई तो हम ब्राह्मणों के खिलाफ जो अभी लोग षड्यंत्र कर रहे हैं उनको सख्त से सख्त सज़ा दिलवाएंगे। और यहाँ तक भी बात आई कि हम ब्राह्मणों के जो महापुरुष हैं परशुराम जी, उनके उनकी मूर्ति लगाएंगे। ये बात अखिलेश यादव ने भी कही और ये बात बहन कुमारी मायावती ने भी कही। ये मैं सोच रहा हूँ सुबह से कि ब्राह्मणों का शोषण हो रहा है नहीं हो रहा ये तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन अगर ब्राह्मणों का शोषण हो रहा है तो ब्राह्मण खुद आवाज़ क्यों नहीं उठा रहा है? उसके बाद में अगर ब्राह्मण का शोषण हो रहा है तो ब्राह्मण ने संसद भवन का घेराव क्यों नहीं किया है? ब्राह्मण का शोषण हो रहा है तो उसने उत्तर प्रदेश की विधानसभा का घेराव क्यों नहीं किया है? ब्राह्मण का शोषण हो रहा है तो उसने फिर मुख्यमंत्री आवास का उत्तर प्रदेश में घेराव क्यों नहीं किया है? और अगर ब्राह्मण का शोषण हो रहा है तो ब्राह्मण के जो उप मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, उनका घेराव या उनको जवाब तलब क्यों नहीं किया अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा ने कि हमारा शोषण हो रहा है और आप बोल नहीं रहे हो? लेकिन बहन जी बोल रही हैं, अखिलेश यादव बोल रहे हैं। ये बात अलग है कि जब किसी दलित बेटी के साथ में रेप होता है, जब एट्रोसिटी एक्ट का मामला होता है और जब आज भी मुल्क भर में दलितों पर एट्रोसिटी होती है, उनके खिलाफ कोई भी गैर कानूनी काम होता है तो तब हमारे दलित नेताओं के कान पर जू नहीं रंगती। जो समाज पिछले पाँच हज़ार साल से S C S T O B C पिट रहा है, अपने अधिकारों के लिए लड़ रहा है, रोड पर आए दिन अपने आंदोलन, अपने अधिकारों को लिए लेकर के वो प्रोटेस्ट करता है और उस आंदोलन को ना तो कभी अखिलेश यादव जी का समर्थन मिलता है और ना ही कभी बहन जी का समर्थन मिलता है। लेकिन अगर ब्राह्मण खतरे में है तो उसके लिए बहन जी का भी समर्थन है और उसके लिए अखिलेश यादव का भी समर्थन है। तो मैं खुले तौर पर ये कह सकता हूँ कि उनको ये मालूम है कि S C S T O B C के जो लोग हैं ये हमारे वोटर हमें छोड़ करके नहीं जाएंगे। चलिए ये बात अलग है, मैं बात कर लेता हूँ ब्राह्मण खतरे में क्यों और ब्राह्मण को खतरा किस बात से लग रहा है, इस बात को हम समझ लेते हैं। ये बात महत्वपूर्ण है और ये बात इस बात इसलिए महत्वपूर्ण बन जाती है क्योंकि वर्ण व्यवस्था के अनुसार ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ण हैं। जैसे आप देख रहे हैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ब्राह्मण हमेशा से टॉप पर रहा है। राजनीति, जब देश आज़ाद नहीं हुआ था, अंग्रेज़ों का गुलाम था, तो ब्राह्मण आप देखेंगे इतिहास में जाकर के बहुत सारे ब्राह्मण लोगों ने, चाहे वो राजनीति के क्षेत्र में हो चाहे आंदोलनकारियों के क्षेत्र में हो, उन्होंने अपनी प्राथमिकता दर्ज कराई है। चाहे वो चंद्रशेखर आज़ाद हों और तमाम चंद्रशेखर आज़ाद के साथ में ब्राह्मण क्रांतिकारी आप दो दो चार पाँच छः मिल जाएंगे जिन्होंने ये लड़ाई लड़ी देश की आज़ादी में। पंडित जवाहरलाल नेहरू और उनके साथ बहुत बड़ा ब्राह्मणों का तबका रहा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो बीजे जिन्होंने आरएसएस के संस्थापक रहे और इस हिंदूवादी जो चेहरे थे वो अंग्रेज़ों से सिर्फ इसलिए लड़े क्योंकि अंग्रेज़ न्यायप्रिय थे और अंग्रेज़ों के लिए शूद्र भी गुलाम था और ब्राह्मण भी गुलाम था। और ब्राह्मण को ये बात कतई बर्दाश्त नहीं थी या सवर्ण को ये बात कतई बर्दाश्त नहीं थी कि एक ही डंडे से, एक ही डंडे से शूद्र को और ब्राह्मण को और क्षत्रिय और वैश्य को चारों को हाँका जाए, क्योंकि ब्राह्मण हमेशा क्षत्रिय और वैश्य शूद्र को एक डंडे से हाँकते रहे, लेकिन अंग्रेज़ों ने चारों को एक डंडे से हाँका। ये बात ब्राह्मण को कतई मंजूर नहीं थी। आज़ादी के सवाल पर अगर हम बात करें तो जो लोग लगभग 700-800 वर्ष तक मुग़लों के ग़ुलाम रहे हों और मुग़लों की 800 वर्ष की ग़ुलामी में उनको कभी आज़ादी याद नहीं आई, वो 150-200 वर्ष की अंग्रेज़ों की आज़ादी, अंग्रेज़ों की ग़ुलामी में आज़ादी सिर्फ इसलिए ढूंढ रहे थे क्योंकि अंग्रेज़ जो थे वो न्यायप्रिय थे, ब्राह्मण से और शूद्र में फ़र्क नहीं करते थे, जबकि जो मुग़ल थे मुग़लों के साथ में इनका रोटी बेटी का व्यवहार था, इसलिए वहाँ इनको आज़ादी नहीं चाहिए थी। वहाँ इनका सब कुछ सिस्टम ठीक चल रहा था। वहाँ इन्होंने कह रखा था कि मुग़ल तुम भी विदेशी हो और हम भी विदेशी हैं, विदेशी विदेशी भाई, शोषण इस देश के मूल निवासी का करना है। लेकिन जब आर्यंस यहाँ, आर्यंस के ये जो ब्राह्मण ये आर्यंस है और आर्यंस को भी और शूद्रों को भी, इस देश के मूल निवासियों को भी जब अंग्रेज़ों ने एक ही डंडे से हाँका, तब इनको लगा कि नहीं, अब हमें अंग्रेज़ों से आज़ादी चाहिए, क्योंकि इस देश के शूद्र उस समय, चाहे माता सावित्रीबाई फूले हों चाहे राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले हों, वो शिक्षा की लड़ाई लड़ रहे थे। तो देश में पहली बार 1848 में, इस देश के अंदर पहली बार 1848 में महिलाओं को और शूद्रों के लिए स्कूल खोलने की व्यवस्था की गई और देश में अंग्रेज़ों ने सबको शिक्षा की बात कही, जो कि ब्राह्मण व्यवस्था के, ब्राह्मण और मनुवादी सिस्टम के वो खिलाफ थी। इसलिए अंग्रेज़ों के खिलाफ इस देश के सवर्ण तबके ने, 15% लोगों ने ये कहा कि नहीं, हमको आज़ादी चाहिए, क्योंकि इस देश में सवर्णों के साथ साथ अगर दलितों को भी अधिकार मिलेंगे, शूद्रों को भी अधिकार मिलेंगे, तो ये बेईमानी है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार महात्मा गांधी ने कहा था कि अगर इस देश में आज़ाद भारत में शूद्रों को भी बराबर के अधिकार मिलेंगे तो ऐसी आज़ादी से तो फिर गुलामी ठीक है। आइए चलिए थोड़ा सा और आगे चलते हैं इस वीडियो में। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अब ऐसा क्या हुआ कि ब्राह्मण को लग रहा है वो खतरे में है, तो उसके पीछे का कारण क्या है। देश आज़ाद हुआ और आज़ाद होने के बाद में आपने देखा कि कांग्रेस की सरकार रही, लंबे समय तक कांग्रेस की सरकार रही। 1978 के आसपास थोड़े से समय के लिए जो है वो माननीय मोरारजी देसाई जी की गैर, पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी। उसके बाद में फिर बीपी सिंह की जो मंडल कमीशन से निकल करके सरकार आई वो बनी। ज़्यादातर लंबे समय में कहूँ कि वो एक, एक, एक ही पार्टी सरकार कांग्रेस की रही और कांग्रेस में ब्राह्मण हमेशा वर्चस्व में रहा, चाहे इंदिरा गांधी के समय पर रहा हो और चाहे वो अपना पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के नेतृत्व, उनको कभी कोई दिक्कत हुई नहीं। तीन परसेंट ब्राह्मण टॉप पे रहा, उसे कोई दिक्कत नहीं थी, ना उसका शोषण हो रहा था। और वर्ण व्यवस्था के अनुसार गांव देहात में, महानगरों में वो जहाँ भी रहता था, नीचे के तीन वर्णों को उसको पंडित जी पालागू करना पड़ता था और नीचे के तीनों लोग जो है उसको पंडित जी पालागू, क्षत्रिय और वैसे ना भी करें लेकिन शूद्र को तो करना पड़ता था। तो ये वर्ण व्यवस्था के आधार पर भी टॉप पर थे और सरकार में तो टॉप पर थे ही थे, मलाई खा रहे थे, सारे सचिव ये थे और मुख्य प्रधानमंत्री ये थे, राष्ट्रपति भी यही थे और भारत रत्न भी आपको पता है सबसे ज़्यादा ब्राह्मणों को ही मिला है। तो बस मैं ये कह रहा हूँ कि कांग्रेस की सरकार गई और बाद में अभी जो सरकार चली है, मैं वर्तमान राजनीति की बात कर लेता हूँ। देश की आज़ादी के सत्तर पैंसठ साल तक ब्राह्मण सर्वोच्च रहा, केंद्र में सर्वोच्च रहा, राज्यों की सरकारों में ब्राह्मण टॉप मोस्ट पोस्टों पर रहा, उसको कभी कोई खतरा नहीं हुआ। लेकिन इस बार उसको खतरा सिर्फ इसलिए है क्योंकि वो राजनीति में अपने आप को कहीं ना कहीं ऐसा महसूस कर रहा है कि वो राजनीति में जिस स्थान पर उसको होना चाहिए था उस स्थान पर नहीं है। उदाहरण के तौर पर मैं आपके साथ में कुछ बात साझा करता हूँ। पहला, राष्ट्रपति दलित, ठीक है, सबसे बड़ी पोस्ट दलित के पास, ब्राह्मण नहीं है। मुख्यमंत्री ओबीसी, वो ब्राह्मण नहीं है, बेशक चाहे मनुवादी हैं लेकिन जाति के आधार पर ये दोनों शूद्र हैं। देश का गृह मंत्री जैन है, बढ़िया जैन है यानी अल्पसंख्यक है, वो भी ब्राह्मण नहीं है। देश का रक्षा मंत्री ठाकुर है। ये देश की मेन राजनीति है। मैंने आपको चार वर्ण बताए। अगर ये चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र हैं तो ये जो टॉप के चार पद हैं जिसमें राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, रक्षा मंत्री, ये चारों ब्राह्मण नहीं हैं। यानी पहली ऐसी सरकार है कि अगर चार पाँच छः हम बात करें तो वहाँ ब्राह्मण नहीं है और यही बात ब्राह्मण को खल रही है। ना तो राष्ट्रपति ब्राह्मण है, ना मुख्यमंत्री ब्राह्मण है, ना गृह मंत्री ब्राह्मण है, ना रक्षा मंत्री ब्राह्मण है। और भी नीचे दो तीन सीढ़ी चले जाऊँ तब भी ब्राह्मण आसानी से नज़र नहीं आएगा। ये पहली सरकार है जो गैर मोस्ट पदों पर ब्राह्मण नहीं है और उसके बाद सरकार चल रही है। लेकिन ब्राह्मण जो है वो मंदिर बनने से खुश तो है, लेकिन उसको ये बात कहीं ना कहीं अखर रही है। अब मैं आ जाता हूँ दिल्ली सरकार पर। दिल्ली की केजरीवाल सरकार का अगर हम जिक्र करें तो वहाँ भी यही चीज़ देखने को मिलती है। अब देखिए, पहले नंबर पर मुख्यमंत्री बनिया, यानी तीसरे नंबर का शूद्र, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, यानी तीसरे नंबर का शूद्र बनिया केजरीवाल। उप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया कौन है? ठाकुर। तीसरे नंबर पर हम बात करें देश के जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, दिल्ली प्रदेश के जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, वो कौन है? सत्येंद्र जैन, मुख्यमंत्री जी के बड़े खास हैं। और भी अगर हम बात करें तो वो भी, उसमें भी ब्राह्मण नहीं है, और अगर ब्राह्मण है तो उसके पास कोई पद नहीं है। मैं तीसरी बात ये भी, ये और अभी आम आदमी पार्टी की बात करूँ तो उनके तीन राज्यसभा सांसद हैं, ये भी पहली बार हुआ है क्या तीन में दो बनिए और एक ठाकुर, उनमें भी कोई ब्राह्मण नहीं है। यहाँ भी ब्राह्मण साफ है, यहाँ भी ब्राह्मण को लगता है कि तेरी अनदेखी हो रही है, इसलिए शायद उसने केजरीवाल को वोट भी नहीं करा, वो बीजेपी के साथ चला गया। ये सारे सिस्टम को जानते हैं। अब मैं उत्तर प्रदेश की बात कर लेता हूँ, जहाँ सबसे ज़्यादा ये शोर मच रहा है कि उत्तर प्रदेश में ब्राह्मणों का शोषण हो रहा है। यहाँ मैं आ जाता हूँ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ सिंह, ठीक है। कौन है? ठाकुर। उनके नीचे जो लोग हैं, उनके नीचे जो उप मुख्यमंत्री वो केशव प्रसाद मौर्य, कौन है? ओबीसी। उनके नीचे जो दूसरे उप मुख्यमंत्री हैं शर्मा जी, वो कौन है? ब्राह्मण, महेश शर्मा। यानी कि जिस ब्राह्मण को टॉप पे होना चाहिए था वो ब्राह्मण तीसरी तीसरे दर्जे पे, यानी शूद्रों की श्रेणी में आ रहा है, और अब भी उसकी कोई चल नहीं रही है, कोई सुन नहीं रहा है उनकी। तो ये सिस्टम है देश की राजनीति, ऐस यही हाल लगभग लगभग ऑल ओवर भारत का है, राज्यों सरकारों का है, तकरीबन थोड़ा बहुत कम ज़्यादा। अब जिसके हाथ में सरकार होती है, ब्राह्मण बड़ा चालाक है। वो जब उत्तर प्रदेश के अंदर आप देखेंगे कि 89 से लेकर के और 2000 माननीय अखिलेश यादव तक की सरकार में ब्राह्मण को जब जब ये लगा कि वो सुरक्षित कहाँ रहेगा, कांग्रेस कमज़ोर और बीजेपी दोनों पार्टियाँ कमज़ोर थीं, तो वो हमेशा ताकत के साथ में रहा। जब उसको लगा कि अखिलेश की सरकार उन पर, अखिलेश की सरकार जो गुंडों की सरकार है, तो उसी ने नारा दिया था कि ब्राह्मण संघ बजाएगा और हाथी बढ़ता जाएगा। वो बीजे बसपा के बहन जी के पैरों में आकर के बैठ गया, अपने आप को सेफ साइड कर लिया उसने और पूरे पाँच साल सरकार का मजा लिया। जितने भी विधायक जीत कर गए सबसे ज़्यादा मंत्रालय उनके पास में थे। यही तकरीबन हाल और अन्य सरकारों का रहा जब जब गैर कांग्रेसी और गैर बीजेपी की सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर बनी है। ब्राह्मण हमेशा सुरक्षित रहा, लेकिन इस बार बीजेपी की सरकार में सुरक्षित ब्राह्मण इसलिए नहीं है क्योंकि वो ताकत में नहीं है। ताकत में कौन है? ताकत में क्षत्रिय है। सारे ज़्यादातर डीएम क्षत्रिय हैं, ज़्यादातर एसएसपी क्षत्रिय हैं, ज़्यादातर जो ठाकुर हैं वही उन्हीं के हाथ में पूरा लाभ लश्कर है, वो अपने तरीके से सरकार को चला रहे हैं। मेरे कई ठाकुर मित्रों से बात हुई, मैंने पूछा कि आप तो वर्ण व्यवस्था के अनुसार दूसरे नंबर पर आते हो और आप तो ब्राह्मण का शोषण कर रहे हो, ब्राह्मण चीख रहा है उत्तर प्रदेश के अंदर। तो एक हमारे मित्र हैं, मैं उनकी बात का समर्थन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपके साथ साझा कर रहा हूँ। साझा इसलिए कर रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि राहुल जी आपको मालूम नहीं है, परशुराम की मूर्ति लगाने की उत्तर प्रदेश के अंदर बात चल रही है, वही परशुराम है जिसने क्षत्रियों का 21 बार जम्मू कश्मीर से लेकर के और कन्याकुमारी तक क्षत्रियों का वध कर दिया। और यहाँ तक बताया जाता है कि पेट के अंदर भी अगर कोई बच्चा था और वो लड़का था तो उसका भी वध कर दिया परशुराम, जो कि एक ब्राह्मण थे।
एक ब्राह्मण ने इक्कीस बार ठाकुरों को पूरे भारत से ख़त्म कर दिया, यानी कि बीन बीन के मार दिया। कुछ लोग बचे तो वो पहाड़ों में या जंगलों में भाग गए। भागने के बाद में अब उस परशुराम से बदला लेने का शायद, या परशुराम के वंशजों से बदला लेने का वक्त है। तो शायद मेरे दिमाग में और कुछ ठाकुर हमारे मित्र हैं उनके कहने के अनुसार ये बात हम कह भी सकते हैं कि जो परशुराम ने उस समय ठाकुरों के साथ किया था, आज उत्तर प्रदेश के ठाकुर या उत्तर प्रदेश की ठाकुर सरकार ये वही ब्राह्मणों के साथ कर रही है। कितना सही है कितना गलत है मुझे नहीं मालूम, लेकिन ब्राह्मणों को ये लग रहा है कि पहली बार वो सत्ता से बाहर हैं और सत्ता में हैं भी तो वो शूद्र वाले पायदान पे हैं, यानी बिल्कुल चौथे वर्ण में हैं, चौथे दर्जे की राजनीति में हैं, पहले दर्जे की राजनीति में वो लोग नहीं हैं जहाँ के लिए वो डिजर्व करते हैं उनके अनुसार। तो ये एक बात है, ये एक बातचीत है। अब ये ही सारा माहौल है उत्तर प्रदेश और पूरे तकरीबन भारत का। मैंने आपको तीन सरकारों का उदाहरण यहाँ पर दिया। अगर ये बिल्कुल बात सच हम मान लेते हैं कि ब्राह्मण जो है वो इतना उसका शोषण हो रहा है, बहन जी भी कह रही हैं, अखिलेश यादव भी कह रहे हैं, तो ब्राह्मण फिर आंदोलित क्यों नहीं हो रहा और ब्राह्मण आंदोलन क्यों नहीं कर रहा? ब्राह्मण को मालूम है कि वो संख्या बल के आधार पर तीन परसेंट है, वो आंदोलन करेगा तो उसकी फजीहत होनी है, वो आंदोलन नहीं कर सकता, वो पिट लेगा, कत्ल करवा लेगा, प्रॉपर्टी छिनवा लेगा, उसका शोषण हो रहा है वो बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन सही समय का इंतज़ार करेगा। और मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, आज जो जो लोग चीख रहे हैं कि ब्राह्मण का शोषण हो रहा है, ब्राह्मण का शोषण हो रहा है या नहीं हो रहा मैं इस बात में नहीं जा रहा, लेकिन ब्राह्मण वक्त का इंतज़ार कर रहा है और जब वो वक्त का इंतज़ार करेगा तो आपको देखने को मिलेगा कि वो अपना काम करेगा और ऐसा करेगा कि फिर लोग सोचेंगे। जो लोग आज ये कहते हैं, एक बात और मैं चलते चलते आपके साथ साझा कर लेता हूँ, वीडियो लंबा हो रहा है, मैं एक बात और साझा कर लेता हूँ। जो लोग ये कहते हैं कि सत्तर साल में कांग्रेस ने कुछ नहीं किया, सत्तर साल में, हमारे मोदी जी भी कहते हैं कि सत्तर साल में कांग्रेस देश को लूट करके खा गई। आज मैं देखता हूँ, मैं एक मिनट में अपनी बात यहाँ कंप्लीट कर देता हूँ इस विषय को लेकर के। आज मैं देखता हूँ कि जिनके बाप दादे कांग्रेस में मिनिस्टर हुआ करते थे, कांग्रेस में बड़े बड़े पदों पर थे, कांग्रेस में I S P C S, Congress सरकार में I S P C S और बड़े सचिव वगैरह बड़े बड़े अच्छे पदों पर थे, उनके बच्चे, हम सब, ये सब लोग कांग्रेसी तो थे, उनके बच्चे बीजेपी में हैं और बीजेपी में आकर के गाली दे रहे हैं कि कांग्रेस ने कुछ नहीं करा। अरे भैया, तुम्हारे बाप दादों ने कांग्रेस में माल कमाया था, उस माल से गाड़ी कोठी बंगला बने, उसी पैसे के आधार पर आज तुम राज, राजनीति में स्थापित हो, कांग्रेस ने कुछ नहीं करा तो तुम्हारे बाप दादों के पास में इतनी जो प्रॉपर्टी है ये कहाँ गई? यानी हम राजनीति में बने रहने के लिए अगर हमें अपने बाप दादों को भी गाली बकनी पड़े तो हम बकेंगे, क्योंकि हम वर्तमान को अच्छा चाहते हैं। वही ब्राह्मण या वही लोग जो कांग्रेस को गाली बक रहे हैं, वही कांग्रेस और वही जब बीजेपी दोनों ख़त्म हो गई थी उत्तर प्रदेश के अंदर, तो वही लोग बहन जी की सरकार में विधायक भी थे, मिनिस्टर भी थे, चेयरमैन भी थे। वही लोग कांग्रेस में, जिन जिनके दादा कांग्रेस में थे, उनके बाप बीजेपी में थे, आ वही लोग बसपा में थे। पोस्टर बदला है, फोटो वही है। पोस्टर बदला है, पोस्टर चाहे पीछे सपा का रहा हो, बसपा का रहा हो, कांग्रेस का रहा हो, बीजेपी का रहा हो या अन्य किसी दल का रहा हो, लेकिन लोग वही हैं जो जिनकी पीढ़ियाँ चली आ रही थी, पहली बार ऐसा हुआ है कि उनको लग रहा है कि हम लोग सत्ता में नहीं हैं। तो बस यही मेरा एक आज का वीडियो था, ब्लॉग था कि मैं आपको ये बता सकूँ कि देश की आज़ादी से लेकर के, देश के पहले से लेकर, आज़ाद से पहले लेकर के और वर्तमान स्थिति तक ब्राह्मण का कब और क्या और क्या हाल रहा है और वो आंदोलन क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि उसकी संख्या नहीं है। क्योंकि हम लोगों का जब हमारा, हमारे साथ S C S T O B के साथ में जब कोई हादसा होता है तो हम आंदोलन इसलिए करते हैं क्योंकि हम संख्या बल के आधार पर ज़्यादा हैं। ब्राह्मण दिमाग से लड़ता है, हम लोग ताकत से लड़ते हैं। जिस दिन हम लोग ताकत से लड़ना, लड़ने के बजाय दिमाग से लड़ना शुरू कर देंगे काशीराम की तरह, उस दिन हम सरकार बना लेंगे। जिस प्रकार तीन परसेंट ब्राह्मण सरकार बना लेता और ताकत के साथ रहता, पहली बार उसको एहसास हो रहा है कि वो ताकत के साथ नहीं है। तो बस अगर आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपनी राय ज़रूर दीजिए। राहुल नागपाल official at the rate Gmail dot com पर मैं आपके सवालों का इंतजार करूंगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस वीडियो को आगे बढ़ाइए अगर आपको अच्छा लगता है तो। बस मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में जल्दी से। आप देखते रहिए राहुल लाइव पिचासी। जय भीम।